Audio Jungle.
Good evening. Latest update ये है कि उत्तर प्रदेश में भी शराब के दाम चार सौ रुपये तक बढ़ा दिए गए हैं। आपने देखा होगा कि शराब पर प्रतिबंध हटते ही किस तरह से लोग शराब खरीदने के लिए टूट पड़े थे, यहाँ तक कि सोशल डिस्टेंसिंग को भी भूल गए थे। दो दिन पहले दिल्ली में स्पेशल कोरोना टैक्स लगाए जाने के बाद अन्य राज्यों में भी शराब के दाम बढ़ाने की होड़ सी लग गई है और उत्तर प्रदेश में भी चार सौ रुपये तक दामों में वृद्धि की गई है। तो आइए देखते हैं क्या है लेटेस्ट अपडेट, पूरी न्यूज़ विस्तार से। लेकिन अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह की जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हों वो आपको तत्काल अवेलेबल हो जाएं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है लेटेस्ट अपडेट सात मई 2020 नौ बज के आठ A M. Liquor price in Uttar Pradesh 2020। देश भर में अर्थव्यवस्था पर पड़ी कोरोना की मार से उबरने के लिए राज्य सरकारों ने शराब को हथियार बनाया है। केंद्र सरकार की ओर से लॉकडाउन में भी शराब की बिक्री की अनुमति मिलने के बाद राज्यों में इसके दाम बढ़ाने को लेकर एक तरह की होड़ लग गई है। दो दिन पहले दिल्ली में शराब पर स्पेशल कोरोना टैक्स लगाए जाने के बाद पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश ने भी इसकी कीमत में चार सौ रुपये प्रति बोतल तक की वृद्धि की है। दिल्ली में केजरीवाल सरकार ने शराब के दाम सत्तर प्रतिशत तक बढ़ा दिए। बुधवार को उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने भी इसके दाम में भारी बढ़ोतरी की घोषणा की। तो आइए अब देखते हैं कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश सरकार ने हाफ, क्वार्टर और एक बाटल के रेट्स कितने रेट्स में कितने की वृद्धि की है। देखिए, देशी शराब पर पाँच रुपए की वृद्धि की गई है। पैंसठ रुपए की बोतल सत्तर रुपए में और सेवेंटी फाइव वाली अस्सी रुपए में मिलेगी। विदेशी मदिरा इकोनॉमी और मीडियम क्लास में एक सौ अस्सी एम एल यानी जिसे आप क्वार्टर कहते हैं तो उसमें दस रुपए की वृद्धि की गई है। एक सौ अस्सी से पाँच सौ एम एल तक बीस रुपए और पाँच सौ एम एल से अधिक की बोतल पर तीस रुपए की वृद्धि की गई है। तो ये तो इकोनॉमी और मीडियम क्लास की शराब पर है।
अब आगे आइए, रेगुलर और प्रीमियम श्रेणी में एक सौ अस्सी एम एल तक बीस रुपये, एक सौ अस्सी से पाँच सौ एम एल तक तीस रुपये और पाँच सौ एम एल से अधिक पर पचास रुपये की वृद्धि की गई है। इसके बाद आयातित शराब की 180 एमएल की बोतल पर सौ रुपये की वृद्धि की गई है और आयातित शराब की 500 एमएल की बोतल पर दो सौ रुपये की वृद्धि और 500 रुपये से अधिक की बोतल पर चार सौ रुपये तक की वृद्धि की गई है। आयातित शराब जो है उस पर 500 एमएल की जो है उस पर दो सौ रुपये बढ़ाए गए हैं और 500 एमएल से अधिक की जो बोतल है उस पर चार सौ रुपये दाम में वृद्धि की गई थी। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। उत्तर प्रदेश में भी चार सौ रुपये तक महंगी हुई शराब। इसके अतिरिक्त पेट्रोल और डीजल पर भी उत्तर प्रदेश ने टैक्स लगाया है और उसके दामों, उसके रेट्स में भी वृद्धि की गई है और इस तरह से जो है राज्य सरकार को इसकी जो आय है वो बढ़ेगी। तो आइए देखते हैं कि इससे राज्य सरकार की आय कितनी। देखिए, शराब के दाम में इस वृद्धि से राज्य सरकार को मौजूदा वित्तीय वर्ष में 2350 करोड़ रुपए की अतिरिक्त आमदनी होगी। 22 मार्च से जारी लॉकडाउन की वजह से उत्तर प्रदेश सरकार की आर्थिक सेहत चरमरा गई है। अप्रैल में 12,141 करोड़ रुपए टैक्स की डिमांड थी, जिसके सापेक्ष केवल 1178 करोड़ टैक्स इकट्ठा हुआ है, जो कि 10 प्रतिशत से भी कम है। तो ऐसी स्थिति में शराब के दाम बढ़ाए गए हैं और इस दाम में बढ़ाए जाने से 2350 करोड़ रुपए की अतिरिक्त आमदनी होगी। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करके अपने ग्रुप्स में सभी को शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thank you.